बन के तैयार हो गई हमारी arbi masala. लास्ट में डालूंगी मैं सर्व करने से पहले एक चम्मच देसी घी और बारीक कटा हुआ हरा धनिया। हेलो दोस्तों, मैं हूँ रेनू, स्वागत करती हूँ अपने चैनल Bakkers n More के अंदर। तो आज हम बनाएंगे arbi masala बहुत अलग तरीके से। तो यहाँ पे मैंने 250 ग्राम अरबी ली है और इस सब्जी को 3 से 4 लोग आराम से खा सकते हैं। तो अरबी को हम बहुत अच्छे तरीके से धो लेंगे क्योंकि इसके अंदर मिट्टी बहुत होती है। इस सब्जी के लिए हमें अरबी को ब्लांच करने की आवश्यकता होगी। तो आप चाहो तो कुकर के अंदर भी बॉईल कर सकते हो। कुकर के अंदर यदि आप बॉईल करोगे तो जब एक सीटी लगने वाली होगी तब गैस को आप बंद कर देना, लेकिन मैं इसको खुले बर्तन के अंदर बॉईल कर रही हूँ। तो मैंने एक भगोने के अंदर अरबी को उबलने रख दिया, साथ में डाल दिया थोड़ा सा नमक। इसको मैं जब पानी के अंदर उबाल आ जाएगा तब मैं गैस को बंद कर दूंगी और अरबी को मैं 10 मिनट इसके अंदर रहने दूंगी। उसके बाद मैं अरबी को छील लूँगी। जब तक हमारी अरबी ब्लांच हो रही है तब तक हम मसाला बना लेते हैं जो हमको इस सब्जी के अंदर लगेगा। तो एक कटोरी के अंदर मैं डालूंगी हाफ टी स्पून हल्दी और 1 टीस्पून भर के डालूंगी मैं धनिया पाउडर, 1 चम्मच मैं डालूंगी गरम मसाला पाउडर और 1 चम्मच डालूंगी मैं भुने जीरे का पाउडर और 1 चम्मच डालेंगे इसके अंदर मैगी मसाला। मैगी मसाला इस रेसिपी के अंदर आप ज़रूर डालिएगा, उससे टेस्ट सब्जी का और भी अच्छा हो जाएगा। 1 चम्मच कश्मीरी मिर्च का पाउडर भी डालेंगे और लगभग 2 से 3 टेबलस्पून पानी इस मसाले के अंदर डाल देंगे ताकि मसाले हमारे अच्छे से फूल जाएं। ऐसा करने से सब्जी के अंदर जो मसालों का फ्लेवर आता है ना, बहुत अच्छा आता है। अरबी को भी चेक कर लेते हैं। जब पानी के अंदर बॉयल आया था तब हमने गैस को बंद कर दिया था और 10 मिनट हमने अरबी को उसके अंदर ही रहने दिया था। तो पानी ठंडा हो गया, एक प्लेट के अंदर हम अरबी को निकाल लेते हैं और अरबी को हम छील लेंगे। तो आप यहाँ पे देखेंगे अरबी हमारी ना बहुत ज़्यादा गली है ना ज़्यादा हार्ड है। तो इस तरीके से हमने अरबी को छील लिया। अब छीलने के बाद अरबी के हम 2 हिस्से करेंगे। इस तरीके से हम अरबी में बीच में से इसको बस कट लगा देंगे। हमें इस सब्जी के लिए ऐसी अरबी चाहिए। अब अरबी के ऊपर हम डालेंगे क्वार्टर टी स्पून लाल मिर्च पाउडर, क्वार्टर टी स्पून हल्दी का पाउडर, थोड़ा सा नमक। अब इन मसालों को हम अरबी में अच्छे तरीके से मिक्स कर देंगे, लेकिन हल्के हाथों से मिक्स करेंगे, इसीलिए हमने अरबी को हार्ड बॉईल किया है। और जब तक हमारी जो ग्रेवी बनेगी तब तक अरबी को हम साइड पर रख देंगे ताकि अरबी अच्छे से मैरिनेट हो जाए मसालों के साथ में। फ्रेंड्स, अगर आप चाहो तो इस अरबी को आप शैलो फ्राई भी कर सकते हो, लेकिन मैं इसको डायरेक्ट ही बनाऊंगी। तो अब बनाएंगे इसकी ग्रेवी। तो ग्रेवी बनाने के लिए मैं सरसों का ऑयल यूज़ कर रही हूँ। 2 से 3 टेबल स्पून में सरसों का ऑयल डालूंगी। जब तेल गर्म हो जाएगा तब मैं इसके अंदर डालूंगी 1 टेबल स्पून कटा हुआ लहसुन। और लहसुन को मैं बहुत ज़्यादा ब्राउन नहीं करना, जब हल्का सा गोल्डन कलर आ जाएगा तब मैं डालूंगी एक मीडियम साइज़ का प्याज। मैंने चॉपर के अंदर चॉप किया हुआ है। और फ्रेंड्स, इस सब्जी के अंदर हमें जो चॉप किया हुआ प्याज है वही लगेगा, जो पिसा हुआ प्याज होता है वो हमें नहीं डालना है। और जब हमारा प्याज थोड़ा सा पिंक हो जाएगा तब मैं डालूंगी इसके अंदर हाफ टी स्पून अजवाइन और हाफ टी स्पून जीरा। और अजवाइन और हम जीरे को प्याज के साथ में भून लेंगे।
तो देखिए फ्रेंड्स, प्याज हमारा थोड़ा सा ट्रांसपेरेंट हुआ है, हमें इसको बहुत ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है। अब डाल देंगे अरबी, क्योंकि अरबी के साथ भी प्याज भुनेगा तो इसका कलर और चेंज होगा। और साथ ही में डाल देंगे बारीक कटी हुई हरी मिर्च। हरी मिर्च आप चाहो तो दो भी डाल सकते हो। अब इस अरबी को जो हमारा लहसुन और प्याज का मसाला है उसके साथ हम फ्राई कर लेंगे। और जो अरबी हम जो फ्राई करेंगे तो ध्यान रहे फ्लेम जो हमारी वो मीडियम टू स्लो रहेगी। तो देखिए फ्रेंड्स, अरबी हमारी अच्छे से भुन गई है और हमारा प्याज भी अच्छे से ब्राउन हो गया। अब डाल देंगे इसके अंदर वो वाला मसाला जो हमने पानी के अंदर घोल के रखा था। और मसाला डालने के बाद अरबी को हम थोड़ा सा और भून लेंगे, तो इसीलिए हमने अरबी को हार्ड बॉईल किया था ताकि अरबी हमारी टूटे ना। तो लगभग दो तीन मिनट हो गए हमें अरबी को मसाले के साथ में भूनते हुए, तो मसाले भी हमारे पक चुके हैं, खुशबू आ गई है। तो अब ग्रेवी के लिए डालेंगे इसके अंदर गर्म पानी। ध्यान रहे आप ग्रेवी के लिए जब भी पानी यूज़ करो तो गर्म पानी का यूज़ करिएगा। तो हमने उस कटोरी के अंदर थोड़ा सा गर्म पानी डाला था जिसके अंदर मसाले हमने घोल के रखे थे। और उसके बाद हमें देख लेंगे हमें कितनी ग्रेवी चाहिए, तो उतना पानी हम और डाल देंगे। तो यहाँ पे मैंने एक कटोरी भर के पानी डाला है।
और फ्रेंड्स, सब्जी की ग्रेवी के हिसाब से आप पानी इसके अंदर एडजस्ट करना। और थोड़ा सा मैं डालूँगी इसके अंदर नमक टेस्ट के हिसाब से।
तो पानी के अंदर बॉयल आ चुका है, इसको हम ढक के पकने के लिए रख देंगे और बीच में एक दो बार खोल के इसको चेक भी कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, मैंने चेक किया था अरबी हमारी गल चुकी है, मैंने गैस को बंद कर दिया है। तो फ्रेंड्स, इस सब्जी को हम रोटी के साथ में खाएंगे तो हमारे लिए इतनी थिकनेस बहुत है। यदि आपको इसको राइस के साथ में खाना है थोड़ा सा आप इसको ग्रेवी को पतला भी रख सकते हो। और फ्रेंड्स, लास्ट में सर्व करने से पहले मैं डालूंगी इसके ऊपर देसी घी और साथ ही मैं डाल देंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया। तो बनके तैयार हो गई हमारी arbi masala Recipe. आपको कैसी लगी? अच्छी लगी तो उसको लाइक, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा। तो मिलते हैं आपसे एक नई रेसिपी के साथ में, तब तक हैप्पी कुकिंग।